samayik सूत्र की व्याख्या समझते हुए samayik में कैसे प्रवेश करना, samayik में संकल्प विकल्प आए तो उनसे कैसे मुक्त होना, इस पर हमने चिंतन किया। अब samayik की आराधना करते हुए कैसे दोष लग सकते हैं। अक्सर क्या करते हैं हम, ये समझते हैं कि samayik में विचार नहीं आना चाहिए। जिस दुनिया से आप आए हो, जिस संसार से आए हो, जो आपने पढ़ा है, लिखा है, जो घटनाएं घटी है आसपास के वातावरण में, जैसे ही आप शांत होकर के बैठोगे तो वो सब आपके सामने एक पिक्चर की तरह चलेगी। उसको रोकना नहीं है, उसको केवल दृष्टा भाव से देखना है। वो घटनाएं अलग हैं और मैं अलग हूँ। वो घटनाएं खाली होने के लिए आ रही है, लेकिन मनुष्य अज्ञानवश उनको दबा देता है। उनको बार बार जितना आप उसको दबाते हो उतनी वो और उभर उभर के आती है। देखो, एक दरवाज़ा बंद है तो बाहर से व्यक्ति आता है, दरवाज़ा नॉक करता है, नहीं खुलता है, अनेक विकल्प उसके मन में आते हैं, फिर बजाता है, फिर नहीं खुलता है, फिर विकल्प आते हैं। लेकिन एक दरवाज़ा आपने खुला रख दिया और आप अपनी साधना में लीन हैं, कोई वहाँ आता है, देखता है और चुपचाप आगे बढ़ जाता है, तो वहाँ कोई विकल्प पैदा नहीं होता। ऐसे ही जब हम ध्यान की गहराई में जाते हैं तो जो हमने जिस संसार से आए वो सब विकल्प आएंगे। अगर हम उसको रोकते नहीं हैं तो वो आएंगे और चले जाएंगे, आएंगे और चले जाएंगे। हमारी जागरूकता क्या है कि हमने उसमें दृष्टा बने रहना है, उसके साथ एकाकार नहीं होना। एकाकार कैसे होते हैं? या तो उस घटना को हम बहुत अच्छा मानते हैं या उस घटना को हम बहुत बुरा मानते हैं। अच्छा माना तब भी राग, बुरा माना तब भी द्वेष। samayik में क्या करना है? न राग करना है ना, और राग और द्वेष सावध्यकारी क्रियाओं से ही नहीं होता है। राग और द्वेष तो शुभ क्रियाओं से भी होता है। आपके लिए शुभ हो गया, किसी के लिए अशुभ हो गया। जो क्रिया आपके लिए शुभ है हो सकता है पड़ोसी के लिए वो अशुभ हो, जो आपके लिए अशुभ है वो हो सकती है पड़ोसी के लिए। इसलिए हम कहते हैं ध्यान के समय आने वाले विचार विचार है, संस्कार संस्कार है। लेकिन आत्मा कैसी है? जैसे एक आईने के समान। आईना आपने देखा, आईने के सामने जो दृश्य आता है वो दिखा देता है, लेकिन आईना उसके ऊपर एक भी प्रिंट बनने, पिछले वाले आगे क्या गया था आप देख सकते हो क्या?
आने वाला क्या वो भी नहीं देख सकते। इस समय जो दिख रहा है, आत्मा का कार्य भी यही है। इस समय वो अपने आत्मा अपने आप को जान रही है, देख रही है, परम आनंद है। साथ साथ में उसके सामने कोई और दृश्य आया तो उसको दिखा दिया, पर उस दृश्य से उसका कोई संबंध। अब संबंध कौन बनाता है? हमारे संस्कार, हमारी बुद्धि, हमारी धारणा कि ये घटना अच्छी है, ये घटना बुरी है, ये होनी चाहिए, ये नहीं होनी चाहिए, ये तो बहुत अच्छी होगी, ये बहुत बुरा हो गया। जहाँ आप इसमें फंसे, आत्मा से हट गए, मन वचन काया के संसार में पड़ गए, बुद्धि के संस्कार में पड़ गए। और जैसे ही ऐसा हुआ कि आपका सबकॉन्शियस mind क्रिया प्रतिक्रिया करने लग जाएगा। आप 24 घंटे में 90% कार्य सबकॉन्शियस mind से करते हैं, 10% कार्य कॉन्शियसली करते हैं। कैसे? आपने भक्तामर पढ़ना शुरू किया और आपको भक्तामर याद है, और भक्तामर तो मुंह में चल रही है और आपका मन कहाँ कहाँ यात्रा करके आ जाता है। क्या हुआ? आपका सबकॉन्शियस mind में भक्तामर भीड़ थी, उसने तो अपना कार्य टेप रिकॉर्ड चालू रही, और आपका जो चेतन मन था वो कहीं घूमने चला गया। ऐसे आप ध्यान में बैठे हो, जागरूकता में हो, तब तो आपको पता चलता है कि अंदर क्या चल रहा है। जैसे आप बेहोशी में गए कि किसी विचार के पीछे जाकर के कहीं दुकान पे कहीं चले जाते हैं, अचानक आपको होश आता है, अरे मैं तो ध्यान में बैठा, कहाँ चला गया। फिर वापस उसका प्रतिक्रमण करते हैं और वापस आ जाते हैं। फिर 2 मिनट के बाद फिर चले जाएंगे, फिर आ जाएंगे। ये क्रम चलता ही रहेगा, तो इसमें घबराना नहीं है। हमारा कार्य शुरू हो गया। कैसे शुरू हो गया? कि हम अपने आत्मा के स्वभाव में, ज्ञाता दृष्टा भाव में रहे कि वो क्रिया खाली होने की प्रक्रिया शुरू हो गई। और हमारी साधना क्या है? आने के रास्ते बंद करने हैं। मन वचन काया के स्तर पर कोई भी कर्म, कोई भी संस्कार, कोई भी वृत्ति हमारे भीतर ना आए, हम उसको दृष्टा भाव से देखें। अंदर जो भरी है वो आएगी जाएगी, लेकिन बेहोशी में आकर हम उसके पीछे ना लगे। इस तरह से अगर हम samayik में प्रवेश करते हैं तो फिर भी दोष लग जाते हैं। कौन से लगते हैं? तो यहाँ पे बताया 10 मन के, 10 वचन के, 12 काया के, 32 दोष टाल करके samayik करो। बड़ा दोष तो ये कि samayik में बैठे और भूल ही गए कि मैं samayik में हूँ कि नहीं। samayik में बैठे और भूल ही गए मैं samayik में हूँ नहीं, और गप्पे मारने लगे। ऐसे मैं ध्यान में हूँ और भूल ही गए कि मैं ध्यान में हूँ और कहीं विचारों की कहानी बना के कहीं चला गया, तो उसका प्रतिक्रमण करना, उसकी आलोचना करने की, यहाँ इतना समय मैं प्रमाद में चला गया और यहाँ पर मैंने कोई क्रिया प्रतिक्रिया की तो प्रभु आपकी साक्षी है तस् मिच्छामि। और दूसरा, samayik का समय का पता नहीं चला, पहले पार ली। samayik का समय का पता ही नहीं चला, पहले ही पार ली, तो वो भी दोष। 10 मन के दोष कौन से? अविवेक दोष। samayik साधना के प्रति अविवेकपूर्ण चिंतन मन में उभरना। उदाहरण के लिए ऐसे सोचना, ऐसे बैठने से भला क्या होगा। आप ध्यान में बैठे, खाली बैठे हैं, ध्यान की गहराई में जा रहे हैं और अचानक मन में आया क्या ऐसे खाली बैठने से क्या फ़ायदा, ऐसे तो अच्छा नौकार मंत्र पढ़ लेता, samayik भक्तामर कर लेता, कुछ स्वाध्याय कर लेता, ऐसे खाली बैठ के क्या होगा। ये जा रहे थे आत्मा की साक्षी में ध्यान में, लेकिन मन ने आकर के विकल्प कर लिया। तो इस प्रकार के संकल्प विकल्प करने से भी कर्म का आश्रय। samayik के प्रति ऐसा चिंतन एक बहुत बड़ा मानसिक दोष है। तो ये सब क्या है? samayik में दोष है, अविवेक दोष। दूसरा है यशोवांछा दोष। samayik कर रहा हूँ, लेकिन samayik करने के बाद मेरी यश, कीर्ति, सम्मान आदि की आकांक्षा से samayik करना। इस तरह से मन में यशोवांछा, यश कीर्ति की भावना से अगर samayik कर रहे हैं, भले इधर अंदर शुद्ध samayik कर रहे हैं, लेकिन भाव ये होने से वो samayik में क्या आ गया? दोष आ गया। धार्मिक मानकर लोग मेरा सम्मान करेंगे, यह भी एक दोष है जो samayik में सार सत्व को पी जाता है। धनेच्छा दोष, कि samayik कर रहा हूँ, इससे मुझे क्या मिलेगा? धन मिलेगा, दुकान अच्छी चलेगी। सुबह सुबह कई लोग होते हैं दुकान पे जाते हैं, पाठ करते हैं, माला करते हैं, जप करते हैं, भगवान की फोटो लगा रखी है उसके सामने आरती करते हैं, फिर दुकान शुरू करते हैं। तो वो क्या धर्म कर रहा है? क्या कर रहा है? उसकी कामना क्या है वहाँ पे? parmatma को याद कर रहा है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, parmatma को याद करना चाहिए, लेकिन वांछा क्या है कि आज दुकान में ग्राहकी बढ़िया आवे, आज मेरे को धन की कमाई खूब हो, तो वो क्या है? धन वांछा का दोष आ गया। और ऐसा samayik करते समय भी भाव करना। गर्व दोष, samayik का गर्व करना, मेरे जैसी samayik कौन कर सकता है। देखो मैं ठाणेनम मौनेनम जानेनम की शुद्ध samayik करता हूँ, ये सब नास्तिक लोग, इनको samayik आती नहीं है, वैसे वैसे भाव करना, मन ही मन में भाव कर रहा है, किसी को बोला भी नहीं है, लेकिन अंदर ही अंदर में ऐसे भाव आ रहे हैं, तो वो क्या हो गया? गर्व दोष। अहम तुष्टि के कारण samayik करना गर्व दोष। भय दोष, samayik करते हुए भूत प्रेत सर्प आदि से भयभीत हो जाना। samayik में बैठे और अचानक कोई उपसर्ग आ गया, परिचय आ गया, जैसे अभी muni जी बता रहे थे, कामदेव श्रावक samayik में बैठा है, पौषध में बैठा है और वहाँ पर उसकी परीक्षा, तो वहाँ पे घबराना नहीं, क्यों कि मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ? मैं आत्मा हूँ। मन वचन काया ध्यान में samayik में बैठी हुई है, कोई उपसर्ग आए या परीक्षा आए, मैं इसको समभाव से सहन करूँगा। अथवा इस प्रकार का भय मन में रखकर samayik करना कि मेरे पूर्वज samayik करते थे, यदि मैं samayik नहीं करूँगा तो लोक में निंदा का पात्र करूँगा। पिताजी करते थे, मुझे भी करनी चाहिए, जैन धर्म में पैदा हूँ तो मुझे samayik करनी चाहिए, नहीं करूँगा तो लोगों में निंदा होगी। इस भय से भी जो samayik करता है वो भी samayik में दोष। निदान दोष, मैं samayik कर रहा हूँ और मेरी samayik का फल हो तो मेरा ये कार्य हो जाए, मुझे ये मिल जाए, इस प्रकार का निदान करना निदान दोष। संशय, samayik करते हुए इसके फल के प्रति शंकित रहना कि पता नहीं मुझे samayik का फल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, यह संशय दोष। मैं samayik कर रहा हूँ, इससे कर्म निर्जरा होती है कि नहीं होती है, कोई फल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, 48 मिनट, 1 घंटा, 2 घंटा, 4 घंटा बैठा हूँ, पता नहीं भविष्य में क्या फल मिलेगा, दुकान का समय भी खोया, दूसरा मौज शौक का भी खोया समय। मन में संशय, संशय आत्मा विनश्यति, उसकी फिर साधना में प्रगति नहीं होती। और कषाय दोष, क्रोध, मान, माया, लोभ, इन चार दुर्भावों में से किसी का भाव से प्रेरित होकर samayik करना कषाय दोष है। इन चारों भावों में से कोई भी भाव samayik की अवस्था में साधक के मन को स्पर्श करे तो उसे कषाय दोष लगता है। और विनय दोष, samayik के उपकरण, samayik के प्रति श्रद्धा नहीं, विनय का भाव नहीं, और samayik के उपकरणों के प्रति अविनीतता रखना, धर्म, शास्त्र, रजोरण, मुखवस्त्रिका आदि को अनादरपूर्ण रखना या उन्हें पैर से स्पर्श करना आदि अविनय है। हमेशा जो श्रुत ज्ञान की आराधना की विधियां हैं, सामान है, अपने आसन से थोड़ा उसको ऊंचा रखना है, जमीन पे नहीं रखना है, जिससे आपका ज्ञान का भी विनय होता है और उपकरणों का भी अविनय नहीं करना। अपमान दोष, samayik के प्रति अपमानपूर्ण भावों का हृदय में जन्मना अपमान दोष है। उपरोक्त मन के 10 दोष, इनमें से मन को अस्पर्शित रखना और सुविचारों में प्रवेश करना चाहिए। 10 मन के अविवेक दोष यानी विवेक रहित samayik करना। दूसरा यशो वांछा दोष, samayik करूंगा तो मुझे यश वांछा की प्राप्ति होगी। धनेच्छा दोष, मुझे धन की प्राप्ति हो, इस भाव से samayik करना। गर्व दोष, samayik में गर्व करना, मेरी जैसी samayik कौन कर सकता है, या मैं samayik करूंगा तो समाज में मेरा समाज में नाम होगा, मेरी प्रतिष्ठा होगी, लोगों में मेरा नंबर बन जाएंगे, परिवार में मेरी प्रतिष्ठा बनेगी, इस तरह से। भय दोष, samayik कर रहा हूँ, पता नहीं किसी भूत प्रेत का परेशान आ जाए या कोई ऐसा घटना न घट जाए, इस प्रकार से भय करना।
निदान दोष, मेरी samayik का फल हो तो मुझे ये फल प्राप्त हो, बदले में कुछ मांग करना निदान दोष। संशय दोष, samayik के करते हुए इसके फल के प्रति सशंकित रहना, पता नहीं फल मिलेगा या नहीं मिलेगा, जैसे ही शंका आएगी तो आपकी साधना आगे नहीं बढ़ेगी। कषाय दोष, क्रोध, मान, माया, लोभ में से किसी भी प्रकार का कषाय को samayik के अंतर्गत करना ये कषाय दोष है। अविनय दोष, samayik एवं samayik के उपकरणों के प्रति, धर्मशास्त्रों के प्रति अविनीत रहना। और अपमान दोष, samayik के प्रति अपमानपूर्ण भावों का हृदय में आना, जन्मना अपमान दोष है। इन 10 दोषों से अपने मन को अस्पर्शित रखना चाहिए और सुविचारों में उसमें प्रवेश करना। 10 वचन के दोष, अलीक यानी झूठ, samayik में असत्य बोलने से उक्त दोष लगते हैं। samayik में बैठे हैं, कोई बात आई, कोई किसी ने पूछा तो वहाँ पे आदतवश झूठ बोल दिया तो अलीक दोष। वैसे तो samayik मौन की करनी चाहिए, इसमें से बहुत सारे दोष छूट जाएंगे। और बोलना है तो कैसे बोलना, वो विवेक होना चाहिए। सहसाकार दोष, अचानक बिना विचारे कुछ भी बोल दिया, भूल ही गई कि मैं samayik में हूँ और कुछ भी बोल गया। ऐसा वचन सत्य होने पर भी असत्य के समान ही होता है, इससे दूसरों के अहित संभावित है। बिना सोचे विचारे कुछ भी बोल दोगे, भले सत्य भी है लेकिन सामने वाले को अगर कोई घात लग रही है, कोई कष्ट पहुंच रहा है, तो ऐसा नहीं बोलना। असाधारण दोष, श्रद्धा को अस्थिर बनाने वाले वचनों का बोलना, पर पाखंडियों की प्रशंसा करना, जिन मत के विपरीत प्ररूपणा करके दूसरों को सम्यक दर्शन को भ्रमित करना। बोल रहा है लेकिन बोल करके ऐसे कार्य कर रहा है जिससे पर पाखंडी की प्रशंसा कैसे, यानी जिसको आत्मा पे श्रद्धा नहीं है, पर पे श्रद्धा है, पैसे पे श्रद्धा है, किसी देवी देवता पे श्रद्धा है, वो आकर के मेरा कल्याण करेगा, ऐसे लोगों की प्रशंसा करना। samayik में बैठे हैं लेकिन प्रशंसा उनकी कर रहे हैं, तो जो लोग samayik में कर रहे हैं, जो वीतराग मार्ग पे चल रहे हैं, उनके मन में भी और नया संशय खड़ा हो जाएगा, पता नहीं ये व्यक्ति सही बोल रहा होगा। यानी दूसरों के सम्यक दर्शन को भ्रमित करना। निरपेक्षा दोष, शास्त्रीय दृष्टिकोण की अपेक्षा करके बोलना, विवादास्पद असंबद्ध भाषा बोलना, जो भगवान की वाणी है उसकी उपेक्षा करना और अपनी मर्जी से कुछ भी नया प्ररूपण करना, ये निरपेक्षा दोष है। विवादास्पद शब्द बोलना, असंबद्ध शब्द बोलना, ये भी वाणी का दोष है। संक्षेप दोष, शीघ्रता से samayik के पाठों को संक्षेप में दोहराना आदि, जल्दी जल्दी बोल दिए, आधे शब्द बीच में से खा गए, शॉर्ट कर दिया। जो भी आप आराधना कर रहे हो उसको पूरा विधिवत करना है। क्लेश दोष, ऐसे वचन का व्यवहार करना जिससे पुराना क्लेश पुनर्जीवित हो जाए और नवीन क्लेश का जन्म हो जाए। samayik में बैठे हुए हैं और दो चार एक जैसे मिल गए, बातें करने लगे और पुराना क्लेश उगेड़ दिया। तो आए थे समाधि के लिए, लेकिन सामने दो चार लोगों के बीच में और असमाधि का कारण निमित्त बन गए।
या बात करते करते एक नया क्लेश खड़ा कर दिया बिना मतलब का। विकथा दोष, samayik में स्त्री कथा, भक्त कथा, देश कथा, राज कथा, इन चार कथाओं में से कोई कथा कहना या सुनना, स्त्रियों के बारे में बात करनी, देश के बारे में बात करनी। हास्य दोष, अविवेक पूर्वक उच्च स्वर में हंसना, किसी का मजाक करना। निरपेक्ष दोष और मम्मन दोष, ये 10 प्रकार के वाणी के दोष हैं। अलीक दोष यानी samayik में झूठ बोलना। सहसा कर दोष, अचानक कुछ भी बोल देना। असाधारण दोष, जिसमें लोगों की श्रद्धा डामाडोल हो, दूसरों के सम्यक दर्शन में दोष लगे, ऐसे कार्य करना। निरपेक्षा दोष, शास्त्रीय दृष्टिकोण की उपेक्षा करके बोलना। और विवादास्पद असंबंध, जिस बात का samayik से कोई संबंध नहीं है, कोई भी बात ला करके बात करना। संक्षेप दोष, जो शीघ्रता में किसी बात को अच्छी तरह से शुद्ध नहीं कहना या samayik के पाठों को अशुद्ध बोलना। क्लेश दोष, ऐसे वचन बोलना जिससे सोया हुआ झगड़ा फिर जागृत हो जाए या नया क्लेश वहाँ पे खड़ा हो जाए और दो चार लोगों के भीतर में असमाधि का निमित्त बन जाए। विकथा दोष, स्त्री कथा, भक्त कथा, देश कथा, राज कथा, इन चार विकथाओं को का बार बार samayik में चर्चा करना। हास्य दोष, बैठ करके हंसी मजाक करना, दूसरों की दिल लगी लगाना, जिससे और कषाय पैदा हो जाते हैं। निरपेक्ष दोष, अशुद्ध या निंदनीय वचनों का व्यवहार करना, जिसे गाली आदि देना ये, और या samayik के पाठों को अशुद्ध उच्चारण करना।